चलो आ जाओ, शुरू करते हैं। ठीक है, ध्यान से देखो आ, क्या कर रहे हैं। मुकुल तो काफी फेमिलियर है मेरे से, बाकी आप सब तो नए हो। अजय, आप लोग, अजय आप मेरी क्लास अटेंड किए हो अजय आप पहले, इससे पहले, या फर्स्ट टाइम अटेंड कर रहे हो? ओके, सो मेरा नाम अश्विनी कुमार है। खुशी मैम जो है वो मेडिकल लीव पे हैं, इस वजह से मुझे ये क्लासेस असाइन की गई है। ठीक है, खुशी मैम अभी कुछ दिन शायद लीव पे ही रहने वाली हैं, तब तक मैं ही क्लास अटेंड, मैं ही क्लास ले रहा हूँ। ठीक है, चलो आ जाओ शुरू करते हैं। देखो आज हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं। मुकुल एक, चलो कोई स्टूडेंट मिल जाता है ना तो सही लगता है, कोई बाहर वाला एक मिल गया है। <laughs> मतलब पिछली क्लास में ये था मुकुल, अभी आ, चलो ठीक है, मुकुल से फिर कभी बात होगी, अच्छे से बात करेंगे ना मुकुल। आ जाओ। सो, आज हम क्या करने, हम speed of speed of sound हम निकालने वाले हैं ना, हम स्पीड ऑफ साउंड निकालने जा रहे हैं आज। ठीक है, हम स्पीड ऑफ साउंड निकालने जा रहे हैं। इसके लिए हम क्या यूज करेंगे, हम न्यूटन का फॉर्मूला यूज करेंगे ना। न्यूटन ने एक फॉर्मूला दिया था, न्यूटन्स फॉर्मूला, ये हम यूज करेंगे। ठीक है, और न्यूटन का फॉर्मूला में कुछ एरर था, एक छोटा सा एरर कर दिया था न्यूटन ने, उस एरर को सुधारने के लिए लैप्लास आया था ना, बीच में क्या आया था, लैप्लास आया था। तो लैप्लास का हम करेक्शन भी देखेंगे कि लैप्लास ने आखिर कौन सा करेक्शन दिया था। ठीक है, बस ये पढ़ना। इसके बाद दूसरा हमारा टॉपिक डॉपलर इफेक्ट है, बस इतना ही आज का है। टाइम अगर बचेगा तो हम न्यूमेरिकल्स करेंगे, मेरे पास करीब दस न्यूमेरिकल्स हैं, उसको हम खत्म करेंगे। यही आज का पूरा स्केड्यूल, एक घंटे का तो टाइम ही है हमारे पास। चलो आ जाओ, स्पीड ऑफ साउंड निकालते हैं। तो वेलोसिटी ऑफ साउंड जो होता है ना, वो फ्लूइड के लिए, velocity of sound in fluids, in fluids, fluids, ये इसका जो फॉर्मूला होता है ना, ये फॉर्मूला होता है under root beta by density. ठीक है, जहां पे बीटा क्या होता है, beta is the bulk modulus. ये फॉर्मूला आपको ना याद रखना है, ये मत पूछना कि ये फॉर्मूला कहाँ से आया, ये फॉर्मूला कुछ अलग नहीं है। पहले मैं ये बता दे रहा हूँ कि ये फॉर्मूला कुछ अलग नहीं है। बीटा बाई डेंसिटी जो है ना, ये फॉर्मूला कुछ अलग फॉर्मूला नहीं होता है। जो आप इक्वेशन पढ़ के आ रहे हो ना, साउंड का जो प्रोग्रेसिव वेव का इक्वेशन, स्टेशनरी वेव का जो इक्वेशन पढ़ के आ रहे हो, वो इक्वेशन से ही ये डिराइव होता है। मैं इसका डेरिवेशन पे नहीं जा रहा हूँ, ये फॉर्मूला आप याद रखो। अगर ये याद रखोगे तो फिर आगे की चीजें आसान हो जाएंगी। बस मैं आपको कह रहा हूँ इसको याद रखो, इसको डिराइव करने में काफी समय चला जाएगा और ये यूजलेस है, डेरिवेशन में कोई मतलब है नहीं, इस वजह से मैं इसको डिराइव नहीं कर रहा हूँ। ठीक है, B is the bulk modulus and rho is the density of air, then density. ठीक है, यहाँ ये फॉर्मूला होता है। ये फ्लूइड के लिए है ना, ये फॉर्मूला किसके लिए है भाई, ये फ्लूइड के लिए फॉर्मूला है। साउंड जो है वो सॉलिड में भी ट्रेवल करता है ना, पता है ना, साउंड सॉलिड में भी ट्रेवल करता है। तो velocity of sound in solid के लिए हम क्या फॉर्मूला मेरे पास होता है, velocity of sound in solids. Solids में हम कौन सा फॉर्मूला यूज कर रहे होते हैं, v बराबर under root y, Young's modulus, this is Young's modulus over density, Young's modulus. <clears throat> ठीक है, this is Young modulus. ये फॉर्मूला आपको अभी जो मुझे जरूरत है ना, अभी मुझे जिसकी जरूरत पड़ने वाली है आपको ये फॉर्मूले की, ये फॉर्मूला अभी आप याद रखो, इसका मैं अभी यूज करने जा रहा हूँ ना, इस पूरे फॉर्मूले का मैं अभी यूज करने जा रहा हूँ। वेलोसिटी ऑफ साउंड क्या होता है? Square root of bulk modulus divided by density. ठीक है, मैं इसको अभी यूज करने जा रहा हूँ। ये फॉर्मूला कहाँ से आया ये मैं आपको डिराइव करके नहीं दिखा रहा हूँ, ये फॉर्मूला अभी डेरिवेशन पूरा इसका डेरिवेशन है, मैं वहां पे नहीं जा रहा हूँ, बट ये फॉर्मूला मैं आपको बोल रहा हूँ कि इसको आप याद रखो। ये फ्लूइड के लिए, फ्लूइड में कौन कौन आता है? लिक्विड और गैसेस दोनों मिलकर के फ्लूइड बनाते हैं ना भाई, पता है ना? अभिनव मुकुल बताओ।
Yes.
हाँ, फ्लूइड का मतलब लिक्विड और गैसेस दोनों होते हैं। सॉलिड, सॉलिड में भी साउंड ट्रेवल करता है। मैं इस रूम में बंद हूँ तो इस रूम के बाहर भी तो आवाज जा रहा होता है ना, तो आवाज बाहर कैसे जाता है? क्योंकि ये सॉलिड दीवार है, ये ईंट है, ये मतलब, अ, लकड़ी वगैरह, शीशा वगैरह, इन सब के थ्रू भी साउंड क्या कर रहा होता है? ट्रेवल कर रहा होता है। इसका फॉर्मूला इससे दिया जाता है। ये फॉर्मूले कैसे आ रहे हैं इस पे हम बात नहीं करेंगे, ठीक है। ये फॉर्मूला आप याद रखो। अब हम यहाँ से आगे चल रहे हैं ना, यहाँ से हम आगे चल रहे हैं, चलो आ जाओ। अभी मैं इसको डिराइव करने वाला हूँ, न्यूटन ने क्या फॉर्मूला दिया होता, तो न्यूटन फॉर्मूले पे हम बात करते हैं। न्यूटन फॉर्मूला, इस पे हम बात करने वाले, ठीक है। तो न्यूटन ने क्या कहा था? तो बेसिकली आपने पढ़ा होगा जो लॉन्ग साउंड एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है, ये आपने पढ़ा है, कंप्रेशन और रेयरफैक्शन का रीजन बनता जाता है, ठीक है, ये तो है ना। गुड इवनिंग सैली। सैली जो खुशी मैम है ना वो मेडिकल लीव पे है, ठीक है, तो आप उनके जगह पे मुझे ये क्लास असाइन किया गया, अभी एक दो क्लास मैं लूंगा, ठीक है। अ, मेरा नाम अश्विनी कुमार है, ठीक है। क्लास अभी मैं कुछ ज्यादा पढ़ाया नहीं हूँ, बस कंटिन्यू कर रहा हूँ, ठीक है। सैली वॉइस आ रही है? चलो ठीक है, ठीक है, कोई नहीं, अगर आपको वॉइस, हाँ तो मैं ये बता रहा हूँ कि ये velocity of sound in fluids में निकाल रहा हूँ, ठीक है। तो ये फॉर्मूला कहाँ से आया, कैसे आया, मैं इस पे बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इसका डेरिवेशन करके आपको नहीं दिखा रहा हूँ। मैं बोल रहा हूँ कि आप इस फॉर्मूले को रट लो और बाकी फिर हम आगे जो भी आगे फिर मैं सब कुछ मैं डिराइव करके या फिर सब कुछ आपको शो करके दिखाऊंगा, बट ये फॉर्मूला आप रट लो। इसके बाद मैं आगे की बात कर रहा हूँ, न्यूटन्स फॉर्मूला। तो लॉन्ग साउंड क्या होता है? एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है, ये आपको बताया गया ना, sound is a longitudinal wave. होता क्या है, साउंड कैसे फ्लो करता है भाई, साउंड कैसे मूव कर रहा होता है? साउंड वेव कंप्रेशन और रेयरफैक्शन का रीजन बनता है ना, बताओ भाई सभी, मुकुल बताओ,
Yes sir.
Yes sir.
Compression और रेयरफैक्शन का रीजन बनता है ना, compression then rarefaction then compression then rarefaction. तो न्यूटन ने क्या बोला था, जो कंप्रेशन और रेयरफैक्शन का जो रीजन बनने वाला होता है ना, this is the compression, suppose करो ये कंप्रेशन का रीजन है, सपोज करो ये रेयरफैक्शन है, कंप्रेशन है, then again rarefaction है, कंप्रेशन रेयरफैक्शन, ऐसे ऐसे करके रीजन बनता है। और साउंड यहाँ पे आप कोई भी अगर यहाँ पे अगर आपने कोई सोर्स लगा रखा है, सपोज करो यहाँ पे आपने कोई एक, एक साउंड का कोई भी सोर्स मान लो कि वो ट्यूनिंग फोर्क वगैरह कुछ भी आपने यहाँ पे रखा हुआ है, तो ट्यूनिंग फोर्क क्या करेगा, अपने आगे कंप्रेशन का क्षेत्र बनाएगा, फिर उसके अगला रीजन जो होगा वो रेयरफैक्शन का होता है, फिर कंप्रेशन रेयरफैक्शन, और साउंड जो होता है ना वो यहाँ से दूसरे एंड पर पहुंच जाता है। यहाँ पे अगर सपोज करो कि ऑब्जर्वर कोई है, कोई यहाँ पे ऑब्जर्वर बैठा हुआ है, तो यहाँ का जो सोर्स, यहाँ से जो साउंड एमिट हुआ होगा, जो प्रोड्यूस हुआ होगा, वो दूसरे एंड तक पहुंच जाएगा। तो न्यूटन ने क्या कहा था, हम निकाल क्या रहे हैं भाई बताओ, हम निकाल क्या रहे हैं, बोलो सभी, बोलो भाई, तन्वी बताओ, ज्योति बताओ, हम क्या निकाल रहे हैं भाई, हम क्या निकाल रहे हैं? न्यूटन ने अपना फॉर्मूला किस लिए, न्यूटन फॉर्मूला हम क्यों पढ़ रहे हैं? हम स्पीड ऑफ साउंड, हम Speed of Sound निकाल रहे हैं ना, वेलोसिटी ऑफ साउंड मैं निकालने जा रहा हूँ, which is equals to beta by density.
वेलोसिटी के लिए।
ठीक है, ये मेरा मकसद है ना, ये मेरा मकसद है, ये मैं निकाल रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि भाई ये साउंड आखिर स्पीड या speed of sound, speed of sound क्या होता है? Speed of sound in gas, gases की मैं बात कर रहा हूँ, मीडियम, सिंपल, इन्वायरमेंट, एटमॉस्फेयर, हमारे एटमॉस्फेयर। मैं अगर यहाँ से बोला हूँ तो मेरा स्पीड जो साउंड निकला है वो उसका स्पीड कितना है, लाइक ये, ये मैं निकालने जा रहा हूँ। तो उसके लिए न्यूटन ने एक फॉर्मूला दिया था। साउंड फ्लो कैसे करता है? तो साउंड एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है, लॉन्गिट्यूडनल वेव जब फ्लो करता, कर रहा होता है तो कंप्रेशन और रेयरफैक्शन का रीजन बनता जाता है। तो न्यूटन ने क्या कहा था, ये इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट ये कि न्यूटन ने क्या कहा था कंप्रेशन और रेयरफैक्शन को लेकर के। न्यूटन ने कहा था कि कंप्रेशन और रेयरफैक्शन का जो लेयर होता है ना, ये जितने भी लेयर्स बन रहे हैं ना, ये सारे लेयर्स जो बन रहे होते हैं, ये जितने लेयर्स जो बन रहे हैं, ठीक है, कंप्रेशन और रेयरफैक्शन का जो लेयर बन रहा होता है, न्यूटन ने कहा था इस लेयर का टेम्परेचर कभी भी चेंज नहीं करेगा। ठीक है, न्यूटन ने बोला कि कंप्रेशन से रेयरफैक्शन, रेयरफैक्शन से कंप्रेशन, कंप्रेशन से रेयरफैक्शन, ये जो प्रोसेस है ना, ये एक आइसोथर्मल प्रोसेस है। Temperature remains constant. R, R is rarefaction, R is rarefaction, Neha, rarefaction, it's rarefaction stands for R and then compression. ये लॉन्गिट्यूडनल वेव ऐसे ही फ्लो करता है ना, ठीक है, रेयरफैक्शन, यस, रेयरफैक्शन एक रीजन होता है जिसमें मतलब कि प्रेशर जो हम, ये हमारे कंठ से जो आवाज निकलता है, जो हम वाइब्रेट करते हैं, सपोज आप ट्यूनिंग फोर्क अगर आप वाइब्रेट कर रहे होते हो तो ट्यूनिंग फोर्क जब आप वाइब्रेट करते हो जो साउंड को प्रोड्यूस करता है, ट्यूनिंग फोर्क क्या होता है, साउंड प्रोड्यूस करने का एक डिवाइस है। ट्यूनिंग फोर्क जब आप बजाते हो, ट्यूनिंग फोर्क बजाने के बाद जो या ये ट्यूनिंग फोर्क वाइब्रेट करता है, तो ट्यूनिंग फोर्क जब वाइब्रेट करता है तो इस अपने आसपास के जितने भी एटमॉस्फेयर है ना, वो सब सारे के सारे पार्टिकल्स, इस एटमॉस्फेयर में पार्टिकल है, साउंड को ट्रेवल करने के लिए मीडियम की जरूरत होती है ना, ये पता है आप लोगों को ना, साउंड को ट्रेवल करने के लिए मीडियम की जरूरत होती है। साउंड बिना मीडियम का ट्रेवल नहीं करता है। लाइट, लाइट, लाइट जो होता है वो बिना मीडियम का ट्रेवल करता है, लेकिन साउंड को ट्रेवल करने के लिए आपको मीडियम की जरूरत पड़ती है। तो ये क्या करता है, ट्यूनिंग फोर्क क्या करता है, ट्यूनिंग फोर्क कुछ इस तरह का होता है, ये देखो, ये कुछ ट्यूनिंग फोर्क होता है ना, इसको कस के आप, ये जो पीछे हैंडल होता है ना, ये जो हैंडल है ना, हैंडल को पकड़ के आप इसको कस के बजाया जाता है, तो ये वाइब्रेट करता है। जब ये ट्यूनिंग फोर्क वाइब्रेट करता है तो इस अपने आसपास के रीजन को, सारा एयर जो होता है मीडियम, इस मीडियम को क्या करता है, कंपन करता है, इस मीडियम में पूरा ऑसिलेशन ला देता है। ये ऑसिलेशन क्या करता है, एक कंप्रेशन का रीजन बनाता है, एक कंप्रेशन का रीजन बनाता है, high pressure, then rarefaction low pressure, then compression, then rarefaction, then compression, then rarefaction. और इस तरह से जो है ना वेव जो होता है ना, ये साउंड वेव जो होता है ना, वो दूसरी जगह पहुँचता है। तो this is called rarefaction and compression. ठीक है, ये रीजन होता है, प्रेशर, Pressure का ये रीजन होता है।
Okay sir.
तो पहले रेयरफैक्शन बनता है, कंप्रेशन बनेगा, फिर रेयरफैक्शन बनेगा, फिर कंप्रेशन बनेगा, फिर रेयरफैक्शन बनेगा, फिर कंप्रेशन, और साउंड एक जगह से दूसरी जगह पे पहुँच जाता है।
तो न्यूटन ने क्या कहा था ना, सबसे इंपॉर्टेंट यही बात है कि न्यूटन ने आखिर इसके बारे में क्या कहा था। न्यूटन ने बताया था कि रेयरफैक्शन से कंप्रेशन होना, कंप्रेशन से रेयरफैक्शन का होना, रेयरफैक्शन से फिर कंप्रेशन का होना, ये जो प्रोसेस है ना, ये आइसोथर्मल प्रोसेस होता है। और यही न्यूटन ने गलती कर दी थी, ठीक है। ये आइसोथर्मल प्रोसेस नहीं होता है। अभी हम देखेंगे इसको आगे क्या होता है। न्यूटन ने क्या बोला था, कंप्रेशन और रेयरफैक्शन का जो कंप्रेशन और रेयरफैक्शन का जो प्रोसेस है जिसके थ्रू वेव एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट हो रहा होता है, ये आइसोथर्मल प्रोसेस होता है, ठीक है। This is isothermal process. और अगर ये एक आइसोथर्मल प्रोसेस है, अगर ये एक आइसोथर्मल प्रोसेस है तो इससे आप क्या कंक्लूजन निकालते हो, इसका टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा। बताओ भाई, टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा ना?
Yes sir.
Yes sir.
Isothermal process को आप क्या, आइसोथर्मल प्रोसेस से आप क्या समझते हो, टेम्परेचर कांस्टेंट है, टेम्परेचर डजंट चेंज, ठीक है। बताओ भाई अभिनव, अजय, तन्वी, शैली, बोलो, किसी को
Sir.
Yes sir.
कुछ डाउट है तो पूछो, कोई किसी को डाउट है तो पूछो। ज्योति आपको समझ में आ रहा है? संध्या,
सर आपने जो वेलोसिटी का फॉर्मूला लिखा है उसमें B क्या है सर?
Yes sir.
एक मिनट, एक मिनट, वेट वेट। हाँ शैली आप पूछ रहे हो वेलोसिटी, ये आप पूछो ना जो वेलोसिटी मैंने लिखा है।
सर बी क्या है इसमें?
बी बल्क मॉडुलस है, B is the bulk modulus. Bulk modulus आप पढ़ के आए हो ना?
Yes sir.
हाँ वही बल्क मॉडुलस है। और ये फॉर्मूला कैसे आया ये मत पूछना, ये मैं नहीं बता रहा हूँ आपको, इसका एक डेरिवेशन है, ये आप भरोसा रखो, थोड़ा सा टीचर्स पे भरोसा रखना चाहिए आपको। इसका डेरिवेशन करने में एक दो क्लास चला जाएगा, बहुत डेरिवेशन थोड़ा टफ है इसका, तो डेरिवेशन पर हम नहीं जाते हैं, हम हमें यहाँ से काम है। Velocity of sound in fluid, ये मैं यहाँ पे पीछे लिखा चुका हूँ। Velocity of sound in fluids, ये मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है ना, ये velocity of sound in fluids, fluid में, और ये velocity of sound sound in solid, solid में भी साउंड ट्रेवल करता है ना, तो ये सॉलिड का है वेलोसिटी, सॉलिड का वेलोसिटी के लिए हम वाई यूज करते हैं, that is Young's modulus. जब आप सॉलिड में निकालने जाओगे तो आप ये जो बल्क मॉडुलस है ना, ये यंग्स मॉडुलस में कन्वर्ट हो जाता है। डेंसिटी कॉमन है, डेंसिटी ऑफ द मटेरियल, ये मटेरियल का डेंसिटी होता है, डेंसिटी ऑफ मटेरियल, आप जो भी मटेरियल में साउंड निकालना चाह रहे हो, डेंसिटी ऑफ मटेरियल, ठीक है। आप एयर में साउंड निकालना चाहते हो तो ये फॉर्मूला यूज करोगे और डेंसिटी एयर का ले लेना। आप आयरन में निकालना चाहते हो कि रेल की पटरियों में आप, आप कान लगाते हो ना, याद है वो सब जो एक फिनोमेना चलता रहता है, रेल आ रहा है, ट्रेन आ रही है कि नहीं आ रही है, तो हम ट्रेन के पटरियों पे कान लगाते हैं, हाँ आवाज तो आ रही होती है, तो वो सॉलिड है, तो सॉलिड के समय आपको यंग्स मॉडुलस लेना होगा और डेंसिटी लेनी होगी। डेंसिटी आप किसका लोगे, सॉलिड में ट्रेवल कर रहा है तो आप सॉलिड का डेंसिटी लोगे, ठीक है। अगर गैस मान लो कि मैं गैस एयर की मैं बात कर रहा हूं तो मैं एयर का डेंसिटी लूंगा, ठीक है। ये फॉर्मूला ये सब क्लियर है भाई यहाँ तक, इसका दोनों का मैं डेरिवेशन आपको नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। ये फॉर्मूला आपको याद रखो, हाँ ये फॉर्मूला आप याद रखो, इसके बाद हम बात करें, इसके बाद आप जो पूछना है आप पूछो, इसके बाद मैं आपको सब कुछ बताऊंगा, बट ये मत करना सर इसको डिराइव करके दिखा दो, कोई मतलब नहीं है, यूजलेस है। आगे बढ़े, बताओ भाई ज्योति,
Yes
Yes sir.
Jyoti, Tanvi, ठीक है, चलो आ जाओ।
sir. Yes,
न्यूटन के फॉर्मूले पे थे ना, न्यूटन के फॉर्मूले में थे। तो न्यूटन ने क्या कहा था, जो longitudinal wave, sound is a longitudinal wave. Longitudinal wave जब फ्लो करता है तो रेयरफैक्शन कंप्रेशन का रीजन बनाता है। एक जगह कंप्रेशन प्रेशर बहुत ज्यादा होगा, एक जगह प्रेशर बहुत कम होगा, एक जगह प्रेशर बहुत ज्यादा होगा, एक जगह प्रेशर बहुत कम होगा। इस तरह से साउंड फ्लो करता है। न्यूटन ने कहा था कंप्रेशन से रेयरफैक्शन, रेयरफैक्शन से कंप्रेशन, कंप्रेशन से रेयरफैक्शन, जब ये प्रोसेस हो रहा होगा तो टेम्परेचर का कोई चेंज नहीं आता है। That is the process is isothermal. ये न्यूटन ने कहा था। न्यूटन गलत था, ये प्रोसेस आइसोथर्मल नहीं होता, ये हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो न्यूटन ने कहा कि ये प्रोसेस आइसोथर्मल होता है। आइसोथर्मल का मतलब होता है टेम्परेचर कांस्टेंट। और आइसोथर्मल प्रोसेस कौन दिया था भाई? बॉयल्स लॉ का था क्या? ये बॉयल्स लॉ, बॉयल्स लॉ से इसको हम लोग डिफाइन करते हैं क्या? बॉयल्स लॉ क्या कहता है?
Yes sir.
PV, PV बराबर कांस्टेंट।
Yes sir.
बताओ भाई, पीवी कांस्टेंट होगा ना बॉयल्स लॉ, याद है
Yes sir.
Yes sir.
सबको?
Yes
Sir.
हाँ, तो बॉयल्स लॉ इसमें हम, हम इसमें बॉयल्स लॉ अप्लाई करते हैं। चलो आ जाओ बॉयल्स लॉ, हाँ ठीक है, बॉयल्स लॉ। चलो मुझे निकालना क्या है, याद रखना ना, निकालना क्या है याद रखना, ये निकालना है मुझे बीटा बाई डेंसिटी। ये मेरा फोकस ये है ना, इस पे, इस पे रिजिड रहना ना, भूलना मत, हम निकालने क्या जा रहे हैं। आ जाओ, पीवी बराबर कांस्टेंट, कांस्टेंट को मैं के लिख रहा हूँ। चलो differentiating both sides, differentiating both side, दोनों तरफ आप डिफरेंशिएट करो, क्या आता है पी डीवी, ठीक है। चलो P dV plus V dP बराबर, ये कांस्टेंट है ना, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो होता है। अ, ये डिफरेंशिएशन समझ में आया क्या सबको, या मैं इसको और एलेबोरेट करूं, बताओ। मैं आ गया ना, चलो ठीक है।
Yes sir, आ गया समझ में।
यहाँ से निकालो तो, अ, यहाँ से मैं इसको लिख सकता हूँ क्या, देखना तो पी डी पी, किसी को डाउट है तो पूछ सकता है, ठीक है, कोई डाउट है तो वो पूछ सकता है भाई, मैं फिर से इसको बता, बताऊंगा। यहाँ से पी मैं क्या निकाल रहा हूँ देखना जरा, तो minus V D P by D V, मैं इसको लिख सकता हूँ क्या, फिर से देखना तो minus D P divided by D V by V, मैं ये इस तरह से मैं लिख सकता हूँ क्या, देखो तो बताओ मैं ये लिख सकता हूँ या नहीं लिख सकता हूँ। ये जो v है, जो न्यूमरेटर में v था वो डिनोमिनेटर के भी डिनोमिनेटर में मैंने डाल दिया। होता क्या है, a by B by C जो होता है ना, वो c times A by B होता है। ये होता है ना, ये मैथ आपको पढ़ के आओ ना, ये मैथमेटिक्स है, तो ये मत पूछना कि ये कैसे हुआ। ये v जो है ना, ये v जो है, यहाँ वाला v जो है, उसको मैं बट्टा में यहाँ लेके चला गया हूँ, ठीक है, क्लियर है सबको भाई, बताओ।
Yes sir.
चलो आ जाओ, ठीक है।
Yes sir.
ये आपको बल्क मॉडुलस दिख रहा है क्या, ये पूरा बल्क मॉडुलस दिख रहा होता है क्या, पी बाई बल्क मॉडुलस आप निकाला होगा ना, ये यही इसी को बल्क Modulus कहते हैं।
Yes sir.
तो बल्क मॉडुलस जो है ना वो प्रेशर के बराबर आ रहा है। बल्क मॉडुलस किसके बराबर आ गया भाई, प्रेशर के बराबर आया।
ठीक है, अब वापस हम फॉर्मूले पे आ जाते हैं भाई। हमारा फॉर्मूला क्या है भाई बताओ, v बराबर under root beta by density. ये फॉर्मूला कहाँ से आया मैंने आपको ये नहीं बताया, ये फॉर्मूला डिराइव कैसे होता है मैंने आपको नहीं बताया, मैंने बोला इसको आप रट लो। चलो बीटा के जगह पे क्या आ गया भाई बताओ, प्रेशर आ गया क्या, Pressure of gas आ गया, प्रेशर बाई डेंसिटी।
Pressure.
ठीक है, प्रेशर जो होता है ना, ये प्रेशर हम स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर पे निकालते हैं at STP. At STP, STP क्या होता है भाई बताना, एसटीपी का फुल फॉर्म बताओ, आप लोग केमिस्ट्री में पढ़े होंगे।
स्टैंडर्ड टेम्परेचर पर
Standard temperature and pressure.
या स्टैंडर्ड टेम्परेचर कितना होता है तन्वी बताओ, स्टैंडर्ड टेम्परेचर कितना होता है?
Twenty five degree.
नहीं बताओ अभिनव बताओ।
273.15 Kelvin.
Yes right right right, 273 kelvin right. तो standard, standard temperature and pressure STP, STP मैं निकालने जा रहा हूं। तो एसटीपी पे जो टेम्परेचर होता है ना वो 273 केल्विन होता है। ठीक है, प्रेशर जो होता है, प्रेशर कितना होता है भाई, प्रेशर बताओ, एसटीपी का प्रेशर कितना होता है?
One atmosphere.
1 ATM.
या 1 एटीएम, इसको मैं लिख सकता हूँ क्या 1.01 point zero one into ten to the power five pascal भी मैं लिख सकता हूँ।
Yes sir.
और इसी को मैं 76 सेंटीमीटर ऑफ मर्क्यूरी भी लिखा जाता है भाई, पता है क्या सबको?
Yes.
ये 76 सेंटीमीटर ऑफ मर्क्यूरी का जो प्रेशर होता है ना वो 1 एटीएम के बराबर ही होता है। तो ये सब लिखने के टर्म्स हैं, जब आप किताब पढ़ोगे ना, अगर आप अच्छी अच्छी बुक्स पढ़ोगे ना, तो वो 76 सेंटीमीटर ऑफ एचजी लिखता है, तो आप कंफ्यूज कर जाओगे ये 76 सेंटीमीटर ऑफ एचजी का क्या मतलब होता है, तो सेंटीमीटर बता रहा है, मैं प्रेशर पूछ रहा हूँ और किताब जो है ना वो मुझे सेंटीमीटर बता दे रहा है, किताब पागल हो रखा है क्या, है ना। ये सब ख्याल आते हैं, मुझे भी आता था कि भाई मैं प्रेशर पूछ रहा हूँ वो सेंटीमीटर क्यों बता रहा है। तो होता क्या है कि 76 सेंटीमीटर ऑफ एचजी कॉलम, ये कॉलम होता है ना, आपने बैरोमीटर पढ़ा होगा, तो 76 सेंटीमीटर ऑफ एचजी कॉलम का प्रेशर जो होता है ना वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है। तो this is called standard pressure. बताओ भाई ये समझ में आ रहा है सबको? संध्या बताओ,
Yes sir.
है ना। ये तो बुक्स जब आप देखोगे ना तो बुक्स आपको चकरा जाओगे, बुक्स में आप मतलब उसको गाली देने का मन करेगा, भाई मैं प्रेशर पूछ रहा हूँ, बुक जो है ना वो सेंटीमीटर बता रहा है।
Yes sir.
तो 76 सेंटीमीटर ऑफ एचजी कॉलम जो होता है ना वो एक्चुअली में 1 एटीएम के बराबर होता है। इसलिए आप लोग कंफ्यूज मत करना, जब आप बुक्स पढ़ोगे तो ये सब चीजें आती रहती हैं। प्रेशर, इस प्रेशर और इस टेम्परेचर पे डेंसिटी ऑफ एयर कितना होता है, डेंसिटी ऑफ एयर कितना होता है भाई बता सकते हो क्या? At STP what is the density of air. हम डेंसिटी कहाँ, वेलोसिटी ऑफ गैस, वेलोसिटी कहाँ निकाल रहे हैं हम? एयर का वेलोसिटी, एयर में हम वेलोसिटी निकाल रहे हैं गैस का। चलो भाई बताओ, तो डेंसिटी ऑफ एयर कितना होता है एट एसटीपी? अगर किसी ने फाइंड आउट किया है तो डेंसिटी ऑफ एयर जो होता है ना वो 1.293 किलोग्राम पर मीटर क्यूब होता है। ठीक है, प्रेशर आपको पता चल गया, डेंसिटी आपको पता चल गया, दोनों की वैल्यू जब आप पुट करोगे तो वेलोसिटी जो आती है वो 280 मीटर पर सेकेंड आएगी। ठीक है, और जो एक्चुअल वेलोसिटी है, जो एक्चुअल साउंड की वेलोसिटी एयर में जो आती है ना, उसका वैल्यू जो होता है वो 332 मीटर पर सेकेंड होता है। तो न्यूटन जो था ना वो गलत था, ये जो डेटा है ये गलत डेटा है, ये डेटा राइट है।
समझ में आया मैंने क्या किया? न्यूटन ने क्या किया? कंप्रेशन और रेयरफैक्शन का जो प्रोसेस होता है उसको न्यूटन ने आइसोथर्मल बता दिया था। यही न्यूटन जो है ना गलती कर बैठा था, न्यूटन से यही गलती हो गई थी। कंप्रेशन और रेयरफैक्शन का जो रीजन होता है वो आइसोथर्मल प्रोसेस नहीं होता है, ठीक है। क्योंकि आइसोथर्मल से जब इसने निकाला ना तो इसका प्रोसेस 280 मीटर पर सेकंड आया। इसका स्पीड कितना आया? साउंड का स्पीड कितना आया भाई? 280 आया। 280 है, गलत डेटा है। साउंड का स्पीड 280 नहीं होता है, साउंड का स्पीड एक्चुअल में 332 हो रहा था। तो आखिर न्यूटन ने गलती कहाँ की? तो न्यूटन गलती वहीं कर दिया था कि जब उसने कंप्रेशन और रेयरफैक्शन का जो रीजन था, जो प्रोसेस था, साउंड के फ्लो करने का जो प्रोसेस था, उसको न्यूटन ने आइसोथर्मल बता दिया था। वहाँ न्यूटन मात खा गया था। इसको करेक्ट करने के लिए कौन आया? इसको करेक्ट करने के लिए लैप्लास आता है। लैप्लास इसको करेक्ट करता है। एक्चुअली न्यूटन की उम्र हो चुकी थी तो लैप्लास भी बड़ा तेज था। लैप्लास भी देखा कि भाई अब इसको जाने, लैप्लास असिस्टेंट था, न्यूटन का असिस्टेंट ही था वो। तो लैप्लास भी देख रहा था कि चलो इसको अब जाने दो, ये चले जाएँगे तो फिर मैं अपना नाम कमाऊँगा, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, फिर 280 से 332 तक कैसे लेकर के आया, ये एक इंटरेस्टिंग कहानी। आ जाओ यहाँ पे आते हैं हम लोग। 280 ये क्यों, ये कौन निकाला भाई? ये न्यूटन ने निकाला है। न्यूटन, न्यूटन के लिए जो न्यूटन ने क्या किया ना, देखो ध्यान से, न्यूटन फॉर्मूला क्या कहता है ये देखो। न्यूटन फॉर्मूला, न्यूटन फॉर्मूला जो कंप्रेशन और रेयरफैक्शन का जो प्रोसेस था ना, इस बंदे ने इसको आइसोथर्मल मान लिया था, आइसोथर्मल, ठीक है। कंप्रेशन और रेयरफैक्शन जो होगा ना उसमें टेम्परेचर क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है, ये न्यूटन ने बोला, ठीक है। आइसोथर्मल का मतलब क्या हो गया, पीवी का जो प्रोडक्ट होगा वो एक कांस्टेंट होगा, ठीक है। इस कांस्टेंट को यानी कि कहने का मतलब क्या है, ये बॉयल्स लॉ को फॉलो करेगा। ये किसको फॉलो कर रहा होगा भाई, बॉयल्स लॉ को फॉलो करेगा। अगर ये बॉयल्स लॉ को फॉलो करेगा तो इसको अगर आप डिफरेंशिएट करते करते जो भी था मैंने, जैसे मैंने आपको दिखा दिया, वो सब काम आप करोगे तो बल्क मॉडुलस की जो वैल्यू आती थी ना वो प्रेशर के बराबर आता था। इससे जब आप फॉर्मूला निकालोगे V बराबर under root beta by density, तो इसकी वैल्यू 280 मीटर पर सेकंड आई थी और ये गलत डेटा है, ठीक है, ये गलत डेटा था। चलो अब लैप्लास पे आते हैं ना, लैप्लास को करेक्ट कैसे किया, ये समझ में आया, ये प्रोसेस समझ में आया अभी न्यूटन ने क्या किया था, बताओ मुकुल, क्लियर है मुकुल? मुकुल का तो क्लियर ही होगा भाई। अभिनव बताओ, अजय,
यस सर क्लियर है।
तन्वी, शैली, नेहा बताओ, कैफी, ये क्लियर है ये प्रोसेस?
Yes sir clear है।
इसमें किसी को कुछ डाउट है तो पूछ सकता है भाई, किसी को कुछ डाउट है तो पूछ सकता है। नेहा, संध्या बताओ, संध्या, ये तो बिल्कुल मैं तो कहानी पढ़ाता रहता हूँ, मुकुल, मुकुल मुझसे काफी वाकिफ है, मैं तो ये सब कहानी ही पढ़ाता रहता हूँ। जो कितना सिंपल मैंने कहानी बताया आपको, मतलब न्यूटन ने गलती क्या की, वो आइसोथर्मल प्रोसेस मान लिया। आइसोथर्मल प्रोसेस कहने का मतलब बॉयल्स लॉ। उसने बोला कि साउंड जो फ्लो, जो वेव फ्लो कर रहा है ना, जो वेव मूव कर रहा है, वो आइसोथर्मल प्रोसेस, वो बॉयल्स लॉ को फॉलो करेगा। बॉयल्स लॉ को मैंने डिफरेंशिएट कर दिया, ठीक है। डिफरेंशिएट करने के बाद बीटा का वैल्यू प्रेशर के बराबर आया। अब आते हैं लैप्लास पे आते हैं। आ जाओ भाई, लैप्लास इसको करेक्ट कैसे किया होगा, मैं क्या निकाल रहा हूँ? Speed of Sound निकाल रहा हूँ ना, speed of sound which is given by beta by density, ठीक है। ये फॉर्मूला मैं डिराइव करके आपको नहीं बताया है मैंने। चलो लैप्लास करेक्शन, लैप्लास ने क्या करेक्शन किया था, ठीक है। तो न्यूटन ने जब बोला कि भाई, अ, जो रेयरफैक्शन और कंप्रेशन का जो रीजन है, जो लेयर्स हैं, compression then rarefaction then compression then rarefaction, इन सब के बीच में जो साउंड जो फ्लो कर रहा होगा, ये जो प्रोसेस होता है ये आइसोथर्मल प्रोसेस होता है, ये न्यूटन ने बताया था। लैप्लास ने बोला कि rarefaction compression rarefaction compression rarefaction compression, ये जो प्रोसेस होता है ना, ये एडियाबैटिक प्रोसेस होता है। एडियाबैटिक प्रोसेस कौन सा प्रोसेस होता है बताओ, कोई बता सकता है? एडियाबैटिक प्रोसेस की पहचान क्या होती है, आखिर उसको हम कैसे पहचान,
In which heat exchange is zero.
या जो सराउंडिंग, सराउंडिंग से सिस्टम ना, सिस्टम सराउंडिंग को हीट दे रहा होगा ना, सराउंडिंग से हीट लेता है, no exchange of heat. Adiabatic process क्या होता है भाई? लैप्लास का करेक्शन क्या था? लैप्लास ने बोला था कि ये जो, ये जो कंप्रेशन और रेयरफैक्शन का जो प्रोसेस होता है ना, ये एडियाबैटिक प्रोसेस होता है, एडियाबैटिक, ठीक है। एडियाबैटिक का मतलब क्या होता है? No exchange of heat, heat का कोई एक्सचेंज नहीं होना चाहिए भाई, नो एक्सचेंज ऑफ हीट, ठीक है। एडियाबैटिक अगर ये प्रोसेस है तो इसके लिए प्रेशर और वॉल्यूम का रिलेशन पता है क्या किसी को? एडियाबैटिक का प्रेशर वॉल्यूम का रिलेशन बताओ, relation between pressure and volume बताओ,
PV to the power gamma is constant.
Sir PV
फिर से बोलो, फिर से बोलो Tanvi.
PV to the power gamma is constant.
Right, relation between P and V, ये कौन सा रिलेशन होता है भाई? पी वी गामा बराबर कांस्टेंट, ठीक है। जब इसको आप डिफ्रेंशिएट करोगे तो पिछली बार न्यूटन ने क्या निकाला था भाई, ये बॉयल्स को फॉलो किया था, बीटा जो है वो प्रेशर के बराबर आया था ना। आइसोथर्मल प्रोसेस से जब आप जाओगे तो बल्क मॉडुलस प्रेशर के बराबर आता है, जब आप एडियाबैटिक प्रोसेस के थ्रू जाओगे ना तो बल्क मॉडुलस जो है ना वो गामा टाइम्स प्रेशर के बराबर आता है। यही गलती, अ, ये जो गलती था ना, इसी, इसी को करेक्शन, यहाँ जो गामा जो आया था ना, this is the correction, ये करेक्शन है, यही न्यूटन इसको पकड़ नहीं पाया था, ये करेक्शन है ना, this is the correction, ठीक है। चलो इसके बाद क्या आएगा भाई, इसके बाद फॉर्मूला अभी मैं इसको आपको दिखाऊँगा, मैं भी आपको दिखाऊँगा बीटा गामा के बराबर कैसे आता है, गामा टाइम्स प्रेशर क्यों होता है, मैं अभी आपको दिखाऊँगा, ठीक है। और न्यूटन ने बताया था बीटा जो होगा वो डायरेक्ट प्रेशर के बराबर आ गया था न्यूटन के अकॉर्डिंग। लैप्लास ने बीटा को गामा टाइम्स प्रेशर बताया है, ये कैसे आया मैं आपको भी दिखाऊँगा, ठीक है। देखेंगे अभी हम लोग यहाँ से वेलोसिटी की वैल्यू कितनी आएगी भाई, beta divided by density of air. इसको जब आप सॉल्व करोगे, बीटा का वैल्यू पुट करोगे गामा और पी और रो, तो इसकी वैल्यू 332 मीटर पर सेकंड आ जाती है, ठीक है। This is the right value, ठीक है। अभी मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि बीटा गामा पी बराबर कैसे होता है। चलो आ जाओ, पीवी गामा बराबर कांस्टेंट, ठीक है। चलो taking logarithm, taking logarithm बोथ साइड्स, दोनों तरफ लॉगरिथम ले लेते हैं। उसमें क्या था भाई, उसमें क्या था, न्यूटन ने क्या किया था, पीवी अगर कांस्टेंट था तो उसने डायरेक्ट डिफरेंशिएट कर दिया था, ठीक है। मैं डायरेक्ट यहाँ पे डिफरेंशिएट क्यों नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि इसका एक्सपोनेंट में गामा का टर्म है, इस वजह से मैं इसको डायरेक्ट डिफरेंशिएट, डायरेक्ट भी आप डिफरेंशिएट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन फंस जाओगे, आगे चल के फंस जाओगे, इसलिए बेटर ये होता है आप लोग डिफरेंशिएशन अभी तक पढ़े नहीं हो, डिफरेंशिएशन पढ़ोगे तो ये सब बहुत आसान हो जाएगा। सवाल ये उठता है कि मैं लॉगरिथम लेकर इसको डिफरेंशिएट क्यों कर रहा हूँ, मैं डायरेक्ट इसको डिफरेंशिएट क्यों नहीं कर दे रहा हूँ, तो यहाँ पे एक एक्सपोनेंट में टर्म में गामा है, इसकी वजह से आपको दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। इसलिए इसको आप डायरेक्ट, डायरेक्ट, अ, भी आप डिफरेंशिएट कर सकते हो, बट बेटर ये होता है कि आप लॉगरिथम ले लो तो, तो डिफरेंशिएशन आसान हो जाएगा। ये सब बहुत आसान चीजें हैं, आगे आप सबको पढ़ना है, ठीक है। निश्चिंत रहना कि सर लॉगरिथम आप क्यों जबरदस्ती में लॉगरिथम आप क्यों ले रहे हो, मैं जबरदस्ती नहीं ले रहा हूँ, ये चीजों को आपको आसान बना देता है, ठीक है। समझ में आया लॉगरिथम मैंने क्यों लिया? आ जाओ भाई, तो यहाँ से मैं लॉग लेने जा रहा हूँ, लॉग पी वी गामा बराबर लॉग ऑफ कांस्टेंट, भाई बताओ, ठीक है। मैंने दोनों तरफ लॉग ले लिया। लॉग u into we का फॉर्मूला आपको पता है ना, log a into b, log a into b को मैं क्या लिख सकता हूँ, log a plus log b। बताओ भाई, यहाँ तक कोई डाउट है किसी को तो पूछो, पूछो भाई। संध्या, कैफी बताओ, नेहा, ज्योति, अभिनव बताओ, किसी को कुछ डाउट है तो मैं आगे बढ़ूं, ठीक है।
No sir.
चलो आ जाओ, यहाँ से मैं इसको ब्रेक करने जा रहा हूं ना, मैं इसको लिख सकता हूँ क्या, देखो तो log p plus log v raise to the power gamma बराबर लॉग के, मैं इसको लिख सकता हूँ क्या, देखना तो ये जो x का पावर अगर समथिंग रहता है तो पावर गुना में आ जाता है, ये सब पता है ना आप लोगों को भाई, या मैं इसको, हाँ, तो ये गामा, गामा, अ, जो है ना ये प्रोडक्ट में चलाता है, and then I have log b बराबर लॉग के, ठीक है।
Yes, sir.
अब मैं यहाँ पे इसको डिफरेंशिएट करने जा रहा हूँ। अ, जो न्यूटन ने किया था, ये न्यूटन का जो था, न्यूटन ने यहाँ से डायरेक्ट डिफरेंशिएशन अप्लाई कर दिया था, बट चूंकि यहाँ पे पावर में v के पावर में एक एक्सपोनेंट का टर्म है, गामा का एक टर्म है, इस वजह से मैं इसको डायरेक्ट डिफरेंशिएट नहीं कर रहा हूँ, मैं लॉग लेने के बाद डिफरेंशिएट कर रहा हूँ। अ, ये सब डिफरेंशिएशन का प्रोसेस है, आप लोग आगे पढ़ोगे, बहुत ही फ्रीक्वेंटली आप लोग हो, इसमें हो जाओगे, इसके लिए आप लोग चिंता मत करो कि लॉग क्यों ले रहे हो सर, ये क्यों कर रहे हो, ये सब आप लोगों को पढ़ना है। आ जाओ, अब डिफरेंशिएट करने जा रहा हूँ ना मैं, डिफरेंशिएटिंग, डिफरेंशिएटिंग बोथ साइड्स। अब मैं दोनों तरफ इसको डिफरेंशिएट करने जा रहा हूँ, देखो तो मुझे क्या मिलता है भाई। चलो आ जाओ, मैं इसको डिफरेंशिएट कर रहा हूँ। लॉग पी का डिफरेंशिएशन कोई बता सकता है? लॉग पी, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन किसी को पता है भाई, बताओ।
बताओ कोई।
Sir one by x.
या पी का डिफरेंशिएशन जो भी होता है ना लॉग के साथ में जो भी रहता है वो डिवीज़न में चला आता है। तो ये वन बाई पी हो जाता है और एक डिफरेंशिएशन का टर्म इसके पास रह जाता है। चलो फिर से आओ, इसमें आओ। गामा तो एक कांस्टेंट है, कांस्टेंट डिफरेंशिएशन के बाहर चला जाता है, ठीक है। तो कांस्टेंट को मैंने बाहर रख लिया। लॉग we, log we का डिफरेंशिएशन क्या होगा? One by v into d v बराबर, ठीक है। ये लॉग के कांस्टेंट टर्म है क्या? कांस्टेंट टर्म का डिफरेंशिएशन हमेशा ज़ीरो होता है। बताओ ये डिफरेंशिएशन में किसी को डाउट है तो मैं और इलेबोरेट करूँ और एक्सप्लेन करता हूँ इसको। बोलो सभी, बोलो कोई भी, एनीवन।
सर डीपी क्यों लिया?
ओके चलो आ जाओ, इसको डिफरेंशिएट करते हैं। मुझे पता था यहाँ दिक्कत होगी, आप बोलो ना जो दिक्कत हो रही है पीछे, आप बताओ। चलो वहाँ पे आ जाओ, पहले पीवी बराबर कांस्टेंट को डिफरेंशिएट करते हैं ना, ये कांस्टेंट था, इसको पहले हम लोग डिफरेंशिएट करते हैं, ठीक है। तो देखो तो यहाँ पे क्या होता है, ये दोनों वेरिएबल्स है ना, पी और वी दोनों मेरे वेरिएबल्स होते हैं। तो differentiating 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 with respect to P, या तो आप पी के रिस्पेक्ट में कर लो या तो आप वी के रिस्पेक्ट में कर लो, ऐसा कुछ होता है, ठीक है। बेसिकली ये होता क्या है, डी ऑफ़ डी ऑफ़ अगर आप एक्स वाई को आप डिफरेंशिएट करने जा रहे हो एक्स के रिस्पेक्ट में, कुछ ऐसा करने जा रहे हो डी एक्स के रिस्पेक्ट में, दो प्रोडक्ट है एक्स और वाई, दो का आप डिफरेंशिएट करने जा रहे हो एक्स के रिस्पेक्ट में, एक्स इसको एक्स वाई मतलब इसको जेड कर दो, वाई और जेड के रिस्पेक्ट में अगर आप इसको डिफरेंशिएट करने जाते हो तो देखो क्या होता है, ध्यान से देखो क्या होता है। पहले हम ये दोनों वेरिएबल है ना मेरे, याद रखना आप डिफरेंशिएट कैसे करते हो, वाई और जेड मेरे दोनों वेरिएबल होते हैं, तब आप इसको डिफरेंशिएट कैसे करोगे। ये देखो पहले हम क्या करते हैं, एक को जो है ना वो बाहर रखते हैं, किसी भी एक को जो आपकी इच्छा है उसको आप बाहर रखो, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, वाई को मैं बाहर रखता हूँ, तो मैंने वाई को बाहर रख दिया, d y by d x में लिख देता हूँ, वाई को मैं बाहर रख रहा हूँ ना, सॉरी सॉरी सॉरी, वाई को मैंने बाहर रख दिया, वाई को मैंने बाहर रख दिया, मैंने जेड का डिफरेंशिएशन कर दिया, प्लस प्लस अब जिसको आप बाहर रखे हो ना, अब आप उसका डिफरेंशिएशन करो। आपने किसको बाहर रखा था, आपने वाई को बाहर रखा था, तो अभी आप वाई को डिफरेंशिएट करो, जिसका आपने डिफरेंशिएशन कर दिया था अब आप उसको बाहर रखो। यही नियम होता है, एक को बाहर रखो दूसरे का करो, दूसरे को बाहर रखो पहले का करो। This is the rule of differentiation, u into v. इसको हम लोग प्रोडक्ट रूल कहते हैं। इसको कौन सा रूल बोला जाता है डिफरेंशिएशन में, ये प्रोडक्ट रूल कहलाता है, ठीक है। चलो आओ यहाँ पे देखते हैं, मैंने y को बाहर रखा, z का किया, अब मैं z को बाहर रखूँगा, मैं y का करूँगा, ठीक है, बराबर। यहाँ पे कोई एक कांस्टेंट टर्म था ना, कांस्टेंट, तो कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन हमेशा जीरो होता है। Dx यहाँ भी कॉमन है, dx यहाँ भी कॉमन है, दोनों जाके जीरो हो गया। ये मेरा क्या बन गया भाई, y dz plus z dy बराबर जीरो। बताओ ये समझ में आया? ये समझ में आया ना? अभी मैं गामा पे आने वाला हूँ, ये समझ में आया?
Sir.
चलो आ जाओ, अब लॉग पे आते हैं ना। लॉग p था मेरे पास प्लस Gamma times log v था मेरे पास बराबर लॉग ऑफ़ कांस्टेंट था, ठीक है। Differentiating both sides, differentiating both side, किसी भी एक पैरामीटर के रिस्पेक्ट में आप डिफरेंशिएट कर लो, लाइक चलो पी के रिस्पेक्ट में कर लेते हैं या वी के रिस्पेक्ट में, जिसकी भी इच्छा है उसके रिस्पेक्ट में आप कर लो, आंसर सेम आता है, कुछ भी डिफरेंट नहीं आने वाला है। चलो आ जाओ, differentiating, differentiating with respect to, या तो आप पी के रिस्पेक्ट में कर लो या तो आप वी के रिस्पेक्ट में कर लो, जो आपकी इच्छा है उससे करो, आंसर सेम आएगा, ठीक है। तो सपोज करो कि मैं पी के रिस्पेक्ट में करने आता हूँ, आ जाओ with respect to P, P के रिस्पेक्ट में करो तो क्या होता है, तो लॉग पी है ना, तो log x d by log x divided by d x, x के रिस्पेक्ट में जब आप करते हो तो ये वन बाई एक्स आता है, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन वन बाई एक्स होता है, ठीक है। तो इसका पी के रिस्पेक्ट में करना है ना, तो सब में पी लगा दो तो जरा आओ, d p log p plus d by d p gamma log v बराबर d by d p log k। बताओ भाई ये समझ में आया? मैं इस इक्वेशन को with respect to, with respect to p differentiate करने जा रहा हूं।
Yes sir.
अगर आपकी इच्छा है इसको आप वी के रिस्पेक्ट में करना चाहते हो उससे भी करो, आंसर सेम आएगा, गलत आने का सवाल ही नहीं है कि आंसर गलत आ जाएगा, ठीक है। चलो पी के रिस्पेक्ट में करो भाई, कैसे करोगे? तो पी ये क्या था फॉर्मूला, लॉग एक्स का अगर एक्सप्रेस करते हो तो वन बाई एक्स आता है, तो वन बाई एक्स करते हैं, आ जाओ भाई, तो ये सिंपली आ गया one by one by P आ गया, ठीक है। यहाँ देखो ध्यान से समझो, लॉग पी लॉग एक्स, यहाँ से देखो लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन कितना होता है वन बाई एक्स, यहाँ पे dx नहीं आया ना, यहाँ पे dx का टर्म नहीं आया है, ठीक है, तो मैंने वन बाई पी कर दिया, प्लस यहाँ पे आओ, यहाँ पे गामा तो सबसे पहले बाहर निकाल लो, ठीक है। लॉग we का, वी का आप कर रहे हो पी के रिस्पेक्ट में, तो इसमें क्या होता है ना, ये एक चेन रूल से ये चलता है, ये चेन रूल से चलता है। ये देखो ये कैसे आता है, ये v जो है ना ये वन बाई we में आ जाएगा, वन बाई we आ जाएगा, ठीक है, इनटू अब v का खुद का differentiation d of d v by d p, यहाँ पे भी ना एक dp आता था, डिवाइडेड बाई dp आता था, डिवाइडेड बाई dp, और ये dp और dp cancel हो जाता था। एक्चुअल में ऐसा डिफरेंशिएशन होता है, बट ये सब इतना हम जाते नहीं है, ठीक है। चलो dv by dp हो गया बराबर, ये कांस्टेंट टर्म है, ये तो जीरो आ गया। इसको जब आप सॉल्व करोगे ना, इस पूरे को जब आप सॉल्व करोगे तो आपके पास क्या आएगा भाई, आपके पास क्या आएगा देखो तो one by P plus gamma one by V d v by d p बराबर जीरो। इस पूरे को सॉल्व करोगे तो आपके पास आ जाएगा V D P plus gamma P D V बराबर जीरो। यही आया था पीछे, ठीक है, अभी भी यही आया था पीछे।
कहाँ गया? हाँ ये देखो डीपी बाई पी या फिर गामा डीवी बाई डी सब यही आया था। वहाँ भी ना सेम ही आया था। ठीक है, चलो, अब मुझे निकालना क्या है? मुझे वेलोसिटी ऑफ़ मुझे वेलोसिटी ऑफ़ साउंड निकालना है, जिसका फॉर्मूला होता है beta by beta by density. मुझे बीटा की, मैं बीटा की तलाश में हूँ ना, मैं बीटा की तलाश में हूँ। बीटा का फॉर्मूला क्या होता है? Minus DP by DV by V. मैं इसकी तलाश में हूँ ना, मुझे ये चाहिए। चलो आ जाओ, देखते हैं। वी डीपी वी डीपी बराबर बराबर negative of gamma P DV. देखना तो भाई इसको मैं लिख सकता हूँ क्या? आ, इसको मैं लिख सकता हूँ क्या? V D P divided by D V और माइनस गामा पी को मैं यहीं पे छोड़ देता हूँ। इसको मैं लिख सकता हूँ क्या? देखना तो। DP divided by DV by V ठीक है, बराबर माइनस गामा ऑफ़ we. मैंने क्या किया, इस वी को अगेन मैं यहाँ बट्टा में वी ले आया हूँ और मैंने कुछ नहीं किया। बताओ यहाँ तक किसी को डाउट है तो पूछो पहले, ये यहाँ तक किसी को डाउट है तो पूछो, एनीवन बताओ भाई। ज्योति, मुकुल बताओ, मुकुल क्लियर है? किसी को कोई डाउट है तो पूछो भाई, कोई भी। नेहा, तन्वी बताओ, तन्वी, सैली,
No sir.
No sir.
कोई कैलकुलेशन में कहीं कोई भी आपको दिक्कत हो रही है तो आप पूछ सकते हो भाई, मैं फिर से एलेबोरेट करूँगा। डिफरेंशिएशन में थोड़ी थोड़ी बहुत अगर प्रॉब्लम हो रही होगी तो वो आगे चल के आप लोग कर लोगे। ये बहुत आसान डिफरेंशिएशन है, एकदम बच्चा वाला डिफरेंशिएशन है, चूँकि आप लोग पढ़े नहीं हो इसलिए थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। डिफरेंशिएशन एकदम आसान डिफरेंशिएशन, भरोसा रखो, जब आप मैथ में बहुत ज्यादा आगे बढ़ोगे ना तो कर लोगे। चलो मैं इस माइनस को मैं इस तरफ दे दूँ क्या, कोई दिक्कत है क्या बताना? इस माइनस को मैं यहाँ लगा देता हूँ भाई, चाहे उधर रख लो चाहे इधर रख लो, ठीक है। ये आपको बल्क मॉडुलस दिख रहा है क्या?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, ये आपको पूरा का पूरा आपको बल्क मॉडुलस दिख रहा होगा। तो यहाँ से बल्क मॉडुलस आ गया, this is the bulk modulus, bulk modulus बराबर गामा टाइम्स पी। ये करेक्शन था ना, this is the correction. अब मेरे पास साउंड का जो फॉर्मूला आता है उस फॉर्मूले पे हम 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 आते हैं। मेरे पास फॉर्मूला है बीटा बाई डेंसिटी। अब बीटा की वैल्यू जो है ना वो गामा टाइम्स पी आ गई। जो न्यूटन ने बोला था, न्यूटन ने सिर्फ पी बाई डेंसिटी कर दिया था। याद है न्यूटन ने क्या किया था? न्यूटन ने सिंपली पी बाई डेंसिटी कर दिया था, लेकिन पी के साथ एक गामा का टर्म भी आता है। गामा की वैल्यू, गामा क्या होता है भाई बताओ, कोई बता सकता है गामा क्या होता है?
CP by CV का ratio.
Yes, molar heat capacity at constant pressure divided by molar heat capacity at constant volume, CP by CV. और एयर के लिए गामा फॉर एयर जो होता है ना वो 1.4 होता है, ठीक है। प्रेशर जो होता है वो प्रेशर अगेन एसटीपी वाला प्रेशर है, that is 1.01 into ten to the power five pascal. Density STP पे जो आती है वो 1.293 किलोग्राम पर मीटर क्यूब आती है। जब इन सब सारे वैल्यूज को, इन तीनों को इसमें पुट करोगे तो वेलोसिटी जो आएगी वो 332 मीटर पर सेकंड आएगी। This is the right one, ये सही है।
ठीक है, यही लैप्लास ने करेक्शन करवाया था। बताओ भाई कोई डाउट है किसी को तो पूछो, लैप्लास का कोई करेक्शन, किसी को कुछ भी डाउट है तो पूछ सकता है। कहीं कोई डाउट आया पीछे तो बताओ, कोई कैलकुलेशन में डिफरेंशिएशन समझ में नहीं आ रहा है तो उसको थोड़ा सा बेयर करो, बर्दाश्त करो, आगे समझ में आ जाएगा।
सर ये फंक्शन समझ में नहीं आया।
रेयरफैक्शन बेसिकली होता क्या है ना, जब आप, जब हम, जब हम वेव, सबसे पहले तो आपको वेव ही इसका मतलब है आपको समझ में नहीं आया। वेव में क्या होता है, जो यहाँ से यहाँ अगर मुझे कोई सोर्स स्ट्रिंग अगर आपने पढ़ा होगा, स्ट्रिंग अगर आपने पढ़ा होगा तो पार्टिकल्स क्या होते हैं, जो इस तरह से अगर कोई पार्टिकल स्ट्रिंग जो होता है इस तरह से मूव करता है, स्ट्रिंग इस तरह से मूव करता है, तो अगर आपने वेव को अगर आपने सही से समझा होगा अगर वेव को, तो उसमें आपको बताया गया होगा कि पार्टिकल्स जो होते हैं ना, यहाँ के जो पार्टिकल वेव के जो पार्टिकल हैं वो ऊपर की ओर मूव कर रहे होते हैं, वेव के पार्टिकल ऊपर की ओर मूव कर रहे होते हैं, ठीक है, स्ट्रिंग के पार्टिकल ऊपर कोई नीचे की ओर मूव कर रहा होता है। एक्चुअल मोशन जो होता है ना, एक्चुअल मोशन जो पार्टिकल का होता है ना वो नहीं होता है, पार्टिकल का एक्चुअल मोशन जीरो होता है, वो सारे पार्टिकल्स एसएचएम कर रहे होते हैं, ठीक है। अगर आप इक्वेशन लिखते हो y बराबर a sine k x minus omega t, तो इस, इस इक्वेशन कहाँ से आता था? ये इक्वेशन आता था, ये पार्टिकल जो होते थे ना, जो स्ट्रिंग पर, स्ट्रिंग पर अगर आपने कोई वेव बनाया होगा, ये स्ट्रिंग को आपने दोनों तरफ से अगर आपने फिक्स कर रखा था, फिक्स करने के बाद ये अगर आपने इसमें वेव जनरेट किया होगा तो होता क्या था, ये जो स्ट्रिंग है ना, ये स्ट्रिंग ऊपर जा रहा होता था, ये स्ट्रिंग ऊपर जाता है, इसका हिस्सा ये कुछ नीचे जाता है। स्ट्रिंग का कोई एक्चुअल मोशन जो होता है ना वो नहीं होता है। Actual, actual displacement, actual displacement of particle जो होता है ना वो जीरो होता है, पार्टिकल is zero, ठीक है, वो जीरो होता है, वो ऊपर नीचे, ऊपर नीचे मूव करते रहते हैं। स्प्रिंग, स्ट्रिंग करके पार्टिकल जो होता है ना वो ऊपर नीचे मूव करते हैं। आपने क्या किया, आपने स्नैप यहाँ दिया होगा, अगर स्ट्रिंग का केस अगर आपने पढ़ा होगा तो आपने इसको झटका, एक यहाँ पे आपने एक पल्स जनरेट किया होगा, ये पल्स जो है ना वो यहाँ तक मूव करके चला गया था। देखो ये क्या हुआ होगा,
Yes sir.
आप स्ट्रिंग के केस में समझो, आपने पल्स को यहाँ जनरेट किया था, लेकिन ये डिस्टर्बेंस जो आपने यहाँ जनरेट किया वो डिस्टर्बेंस यहाँ चला गया। क्या ये रस्सी यहाँ गया था क्या? ये रस्सी यहाँ उठ के गया था क्या?
No sir.
नहीं, ये रस्सी उठ के यहाँ पे नहीं गया था। यहाँ का पार्टिकल जो होता है ना वो अपने अगले को डिस्टर्ब किया होगा, ये अपने अगले को डिस्टर्ब करता है, वो अपने अगले को डिस्टर्ब करता है, और इस तरह से क्या होता है, वो पूरा का पूरा जो डिस्टर्बेंस आपने एक एंड पे जनरेट किया था वो एंड का डिस्टर्बेंस जो है ना वो दूसरी तरफ चला जाता है। That is called wave. Wave में एक्चुअल मोशन नहीं होता है, एक्चुअल मोशन ऑफ पार्टिकल नहीं होता है, ठीक है। सपोज करो कि कोई ईंट, मान लो कि आप घर बनाने जाते हो तो मान लो कि दस मजदूर आपने लगा रखा है, दस मजदूर आपने लगा रखा है, ठीक है, ये एक यहाँ है, एक यहाँ है, सबसे अच्छा एग्जाम्पल ये होता है, ठीक है, ठीक है।
Yes sir.
यहाँ पे ईंट जो है ना, यहाँ पे घर बनाया जा रहा है ना, यहाँ पे मान लो कि एक घर बनाया जा रहा है, ठीक है, ये आप घर बना रहे हो, यहाँ से आप ईंट, यहाँ पे ईंट का, यहाँ पे ईंट जो है ना रखा हुआ है, ढेर सारा ईंट यहाँ पे रखा हुआ है, ठीक है, ये ईंट रखा हुआ है। तो अब ईंट को यहाँ से यहाँ तक पहुंचाना है, ठीक है, ईंट को यहाँ से यहाँ तक पहुंचाना है तो सब प्रोसेस क्या हो सकता है? ये बंदा क्या करेगा, एक बंदा, एक प्रोसेस क्या हो सकता है, आप एक ईंट को उठाओ, एक बंदा आया, ठीक है, उसने एक ईंट को उठाया और ईंट को उठा करके ले जा करके वो यहाँ पे रख दिया और घर को जोड़ जाड़ करके वो घर बना लिया। ये पहला प्रोसेस है। This is not wave, ये वेव नहीं होता है। ये अब ये बंदा आपने लाइन से पाँच बंदों को खड़ा कर दिया, ठीक है, ईंट को वहाँ पहुंचाना है ना मुझे, आपने लाइन से पाँच बंदों को खड़ा कर दिया। ये बंदा क्या करेगा, एक ईंट को उठाएगा, अपने पास लेगा, ये अपने अगले को ट्रांसफर कर देगा, ये अपने अगले को ट्रांसफर करेगा, ये अपने अगले को ट्रांसफर करेगा, ये अगले को और ये अगले को, और ऐसे करते करते क्या हो जाता है, वो ईंट जो है ना वो वहाँ तक पहुँच जाता है। ये दूसरा तरीका है। This is called wave. जो मीडिएटर है, ये मीडियम है ना, ये आदमी कहीं नहीं गया ना, ये आदमी कहीं नहीं गया, ये आदमी इधर से उठाया, उसने अगले को ट्रांसफर किया, ठीक है।
जी सर।
तो एक्चुअली ईंट को पहुँचना था, डिस्टर्बेंस, ईंट मेरा क्या है, डिस्टर्बेंस है, इस ईंट को पहुंचाना था मुझे घर बनाने के लिए, ठीक है। मैं और मैं मीडियम को मैं डिस्टर्ब नहीं, मीडियम को मैं मूव नहीं कराना चाहता हूँ। तो यही होता है एक्चुअल में, जो वेव होता है ना वो बिल्कुल इसी पैटर्न पे काम कर रहा होता है। रस्सी में आपने डिस्टर्बेंस क्या किया था, रस्सी में आपने डिस्टर्बेंस यहाँ पे क्रिएट किया था, ये डिस्टर्बेंस, ये डिस्टर्बेंस क्या था, ये यहाँ तक पहुँच गया। ईंट आपको यहाँ तक पहुंचाना था घर को, कोई मीडियम जो था आपका, जो पाँच मजदूर आपने लगा रखे थे, पाँच मजदूर उठ के कोई कहीं नहीं गया, उसने क्या किया, लेकिन फिर भी आपका घर बन गया। यहाँ का जो ईंट था वो उठ करके यहाँ चला आया। एक प्रोसेस ये भी हो सकता है, पाँचों पाँचों क्या करता, पाँचों बारी बारी से ये आता, ईंट को उठाता और लेकर के जाता, दूसरा आता एक ईंट को उठाता और लेकर के जाता। तो this is not wave. Wave में तो फिर तो ये मीडियम मूव करने लगा, मीडियम अपनी जगह पे ऑसिलेट करता रहता है ना, एसएचएम में ऑसिलेट करता रहता है मीडियम, मीडियम मूव नहीं करता है, ठीक है। तो अब मीडियम अगर मूव नहीं करता है तो रेयरफैक्शन और कंप्रेशन का रीजन कैसे बनता है? मैं मेरे अगर मैं बोल रहा हूँ तो ये जो हमारा गला होता है ना, ये वाइब्रेट करता है, वाइब्रेशन क्रिएट करता है। तो मैं क्या करूँगा, मेरे आसपास का जो एयर है ना, मेरे मुँह के पास का जो एयर है, मैं इसको डिस्टर्ब करता हूँ। मैं इसको डिस्टर्ब करूँगा तो ये अपने आगे वाले को धक्का देगा, ठीक है, ये अपने आगे वाले को धक्का देगा, वापस ये अपनी जगह पे आ जाता है। ये अगर अपने आगे वाले को धक्का देगा, वो उसके आगे वाले को धक्का देगा, वो उसके आगे वाले को धक्का देगा। तो होता क्या है, ये जो प्रोसेस होता है ना, इसके बीच में ना कंप्रेशन और रेयरफैक्शन के रीजन बनने जाते हैं। कंप्रेशन क्या होता है, जहाँ पे प्रेशर बहुत ज्यादा होता है, that is called compression. एक हाई डेंसिटी का प्रेशर का जो है ना क्षेत्र बनता है। उसका अगला जो होता है ना वो रेयरफैक्शन बनता है। रेयरफैक्शन मतलब कमजोर, बहुत ही कम पार्टिकल्स वहाँ पे रहते हैं, ठीक है। कंप्रेशन बनेगा, वहाँ पे पार्टिकल्स बहुत ज्यादा आ जाते हैं, वहाँ का प्रेशर बहुत ज्यादा होता है। उसका अगला जो अगला जो रीजन होता है वो रेयरफैक्शन का रीजन होता है, वहाँ पे पार्टिकल्स का डेंसिटी बहुत कम होता है, बहुत कम प्रेशर होता है। उसका अगला जो रीजन होता है वो कंप्रेशन का रीजन होता है, प्रेशर ज्यादा होता है। उसका अगला जो रीजन होता है वो रेयरफैक्शन होता है, प्रेशर बहुत कम होता है, बहुत कम पार्टिकल्स होते हैं। और ऐसा करके ये अपने अगले को डिस्टर्ब किया, ये अपने अगले को डिस्टर्ब किया, डिस्टर्ब करके वापस अपनी जगह पे चलाता है। फिर वो अपने अगले को डिस्टर्ब करेगा, डिस्टर्ब करके वो अपने वापस अपने पोजीशन में चला जाता है, ठीक है। सारे पार्टिकल्स जो होते हैं ना वो S H M, S H M करते रहते हैं, सारे पार्टिकल्स एस एच एम में मूव करते रहते हैं। तो this is called rarefaction. Rarefaction का मतलब होता है जहाँ पे प्रेशर कम होता है, लो डेंसिटी का क्षेत्र होता है।
कंप्रेशन जहाँ पे हाई प्रेशर होता है ना, पूरा डेंस पार्टिकल जो होता है ना बहुत डेंस होते हैं। तो सोचो कि मैं यहाँ बोल रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं होता है कि मेरे यहाँ अगर सामने कोई बंदा कोई खड़ा है मेरे पास, मैं कुछ बोला तो मेरे मुँह से कुछ निकलता है और वो सामने वाले के कान में जाके गिर जाए, ऐसा नहीं होता है। This is not wave, ये वेव नहीं होता है। मैं कुछ बोल रहा हूँ, मेरे मुँह से कुछ निकला, उसके कान में जाके गिर गया और बंदा मुझे सुन लिया मैंने जो बोला। नहीं, मैं मेरे आसपास का जो एयर है ना, मेरे मुँह के सामने जितना एयर है, medium, this is the medium air, मैंने इस मीडियम को डिस्टर्ब किया है। ये मीडियम अपने अगले वाले एयर को डिस्टर्ब करेगा, वो अपने अगले वाले एयर को डिस्टर्ब करेगा, वो अपने अगले वाले को डिस्टर्ब करता है। यहाँ का जो एयर है ना, मेरे मुँह के पास का जो एयर है, वो उठ करके उसके कान में नहीं गया है। मीडियम मूव नहीं करता है, मीडियम का कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं होता है। ये रीजन बनाता है, rarefaction then compression then rarefaction then compression. ये जो है ना रेगुलर एक रीजन बनाता रहता है। ये कंप्रेशन होगा ना, ये रेयरफैक्शन होगा, then ये कंप्रेशन होगा, then ये रेयरफैक्शन होगा, then ये कंप्रेशन, then ये रेयरफैक्शन। इसमें पार्टिकल्स बहुत लाइटली होंगे, इसमें बहुत डेंस होगा ना, ये बहुत ज्यादा डेंस होगा, यहाँ पे प्रेशर बहुत ज्यादा होगा, अगला बहुत कम होगा, फिर अगला बहुत ज्यादा होगा, ठीक है, फिर अगला बहुत कम होगा, फिर अगला बहुत ज्यादा होगा, फिर अगला एसएचएम। ये पार्टिकल क्या करता है, जाता है फिर इधर जाता है, एसएचएम पढ़े हो ना, इधर जाएगा फिर इधर आएगा, फिर जाएगा फिर आएगा, फिर जाएगा फिर आएगा, फिर जाएगा फिर आएगा, इस अपने एक्सिस के अबाउट, इसके अबाउट ये ऑसिलेट करता रहता है। तो अगर इधर सारे के सारे जा रहे होते हैं तो ये रीजन कंप्रेशन का बन जाएगा, ये रेयरफैक्शन का रीजन बन जाता है। फिर ये वापस आएगा, ठीक है, जब ये वापस आता है तो फिर ये रीजन कंप्रेशन का बनता है, फिर ये रेयरफैक्शन का बनता है। इस तरह से क्या करता है, compression rarefaction compression rarefaction बनता जाता है। This is the rarefaction, ठीक है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल आप ईंट को आप समझ सकते हो। आपको घर बनाना है, दो तरीके हैं, आप मजदूर को बोलो, आप यहाँ पे बैठे हो, बोलो कि भाई जाओ ईंट लेकर के आ जाओ। दूसरा तरीका, आपके पाँच मजदूर खड़े कर दो, ये इसको देगा, ये इसको देगा, मजदूर मूव के कर, नहीं कर रहा है ना, आपका मीडियम मूव नहीं किया। This is called wave. Wave में मीडियम का डिस्प्लेसमेंट नहीं होता, मीडियम मूव नहीं करता है, ठीक है।
ओके सर.
चलो आ जाओ, आगे बढ़ते हैं। Doppler effect, D O double P L E R, ठीक है। ये सब मैथमेटिक्स है, ये सब तो, ये सब तो थ्योरी है, मैं बता रहा हूँ तो थ्योरी है, बट एक्चुअली तो ये मैथमेटिक्स, इसका यूज हम लोग, इसका सारा इक्वेशन मैथ्स में यूज होता है। चलो डॉपलर इफेक्ट, पीछे किसी को कुछ डाउट है भाई? न्यूटन का क्या कहानी था? न्यूटन ने बोला था कि कंप्रेशन और रेयरफैक्शन जो होगा वो आइसोथर्मल प्रोसेस है। लैप्लास ने इसको करेक्ट किया, लैप्लास ने बोला कि कंप्रेशन और रेयरफैक्शन का जो प्रोसेस होता है वो एडियाबैटिक प्रोसेस होता है, बस यही था। डॉपलर इफेक्ट पे आते हैं। डॉपलर इफेक्ट क्या कहता है भाई? डॉपलर इफेक्ट ये बता रहा होता है, अरे मैं क्लास चल रही है, बोलो उसको क्लास चल, चलो आज डॉपलर इफ़ेक्ट पढ़ते हैं ना डॉपलर इफ़ेक्ट क्या पाँच मिनट तो टाइम ही बचा है, पाँच मिनट तो टाइम। तो डॉपलर इफ़ेक्ट सबसे पहले आपको ये बताया गया होगा कि फ्रीक्वेंसी जो होता है ना वो सोर्स का प्रॉपर्टी होता है। ये आपको बताया गया ना, फ्रीक्वेंसी जो होता है वो सोर्स का प्रॉपर्टी होता है। अगर अगर ये ट्यूनिंग फॉर्क है, ट्यूनिंग फॉर्क अगर मैं वाइब्रेट करता हूँ, ट्यूनिंग फॉर्क, ये आप डॉक्टर्स के यहाँ जाओगे ना, कान के डॉक्टर के यहाँ अगर आप जाओगे ना तो वहाँ आपको ये ट्यूनिंग फॉर्क देखने को मिलेगा। आ, मैं मेरी मम्मी को लेकर गया था तो मतलब वो कम सुन रही थी उस समय, तो ये क्या किया था ना डॉक्टर ने क्या किया था, इसको ना बहुत कस के बजाया, अपने हाथ में ये बजाता था, बहुत कस के बजाता था, ठीक है। ये इसका स्पैंडल है। सॉरी सॉरी, देखो ये ट्यूनिंग फॉर्क कैसे काम करता है, ये देखो मैंने देखा है इसको, आप लोगों ने इसको नहीं देखा होगा बट मैंने इसको देखा है। ये हैंडल होता है ना, इसको डॉक्टर पकड़े रहेगा, इसको पकड़े रहता है, ये हैंडल होता है, ठीक है। और इसको वो वाइब्रेट करता है बहुत तेजी से, जो आगे वाला जो है ना उसको वो बहुत कस के वो हाथ पैसे मारता है, तो हाथ पे मारता है पूरा वाइब्रेट करने लगता है, और इसको कान के पास ले जाता है और पूछता है कि आपको कितना आवाज आ रहा है, ठीक है। ये ऐसे काम करता है ट्यूनिंग फॉर्क। कान के डॉक्टर के पास मतलब अगर आप देखोगे तो वो लोग वो लोग रखे रहते हैं, ये मैं देखा हूँ, मतलब काफी मजा आता था मैं जब उसमें देख रहा था तो, ठीक है। तो आपको ये बताया गया होगा कि फ्रीक्वेंसी जो होता है वो सोर्स की प्रॉपर्टी होती है। जो फ्रीक्वेंसी हो रहा होता है, जो भी फ्रीक्वेंसी लाइट लाइट अगर एमिट कर रहा होता है, लाइट एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, तो जो एमिटर जो होता है ना, लाइट का जो एमिटर होता है, फ्रीक्वेंसी वहाँ से वो लेकर के आ रहा होता है, लाइट वहाँ से फ्रीक्वेंसी लेकर के आता है, फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं करता है, बट फ्रीक्वेंसी फ्रीक्वेंसी तब चेंज करेगा ना, फ्रीक्वेंसी तब चेंज करेगा जब या तो सोर्स, जिस सोर्स से वो ओरिजिनेट हो रहा है, या और या तो ऑब्जर्वर जो उस फ्रीक्वेंसी को ऑब्जर्व करने के लिए जिसको आपने बैठा रखा है। फ्रीक्वेंसी कब चेंज करेगा, या तो सोर्स, ये जो सोर्स है, जो ट्यूनिंग फॉर्क था जो आप प्रोड्यूस कर रहे थे, इसको वाइब्रेट करा करके आप जो, जो साउंड प्रोड्यूस कर रहे थे, ये ट्यूनिंग फॉर्क, और या तो फिर ऑब्जर्वर, जैसे इन केस मेरी मम्मी को अगर वो डॉक्टर बजाता है और उसको कान पे लेकर के जाता है और पूछता है कि भाई बताइए आपको कितना सुनाई पड़ रहा है, तो फ्रीक्वेंसी तब चेंज करने लगेगा जब वो डॉक्टर या तो ट्यूनिंग फॉर्क बजाया और वो दूर भागने लगेगा, ठीक है। तो ऑब्जर्वर that is मेरी मम्मी अगर बैठी हुई है तो वो फिर ना जो फ्रीक्वेंसी, जो इसकी एक्चुअल फ्रीक्वेंसी है ना, जो इस ट्यूनिंग फॉर्क की एक्चुअल फ्रीक्वेंसी है, उससे डिफर वो फील करेंगी, ठीक है। कब फ्रीक्वेंसी कब चेंज करेगा, अगर या तो सोर्स जो tuning fork doctor doctor tuning fork बजा रहा है, वो बजाने के बाद भागने लगा दूर, ठीक है, तो जो फ्रीक्वेंसी जो मेरी माँ अगर वो कैच कर रही है तो वो डिफरेंट फील करेंगी। दूसरा केस क्या हो सकता है, डॉक्टर तो बजाया, वो कान के पास लाया और मेरी मम्मी जो है ना वो दूर भागने लगी है, तो इस केस में भी जो ऑब्जर्वर मेरी माँ है, तो मम्मी जो है ना वो आ, उनको ना फ्रीक्वेंसी जो एक्चुअल फ्रीक्वेंसी है ट्यूनिंग फोर्क की, उससे वो डिफरेंट सुनाई पड़ता है, ठीक है। तो इस इफेक्ट जो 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 फ्रीक्वेंसी का चेंज होना because of the motion of the observer और the source is called Doppler effect, इसी को हम डॉपलर इफेक्ट कहते हैं। अभी इसको लिख लेते हैं ना हम लोग, एक लाइन में लिख लेते हैं इसको और बाकी इसका अगले क्लास में देखेंगे। तो डॉपलर इफेक्ट क्या होता है, इफ, ध्यान से देखो भाई, ये डॉपलर इफेक्ट क्या है, एक लाइन का है। If the source, या तो सोर्स और दी ऑब्जर्वर, या तो ऑब्जर्वर और बोथ, दोनों move with respect to the medium, move with respect to the medium. जिस मीडियम में वो आ, मतलब हमारे और आपके बीच में मीडियम कौन है, हमारे और मैं अगर बोल रहा हूँ, अगर कोई बंदा सुन रहा है सामने तो उसका मीडियम कौन होता है, साउंड, एयर होता है, एयर, एयर के रिस्पेक्ट में, with respect to the medium, then, then the frequency observe, then the frequency observed, then the frequency observed may be different, may, may be different from the, from the source of the, from the frequency, from the source, source of the frequency. जो फ्रीक्वेंसी जो ट्यूनिंग फोर्क ने जो ओरिजिनली जो जनरेट किया था ना, उससे वो डिफर, डिफर सुनाई पड़ने लगता है। कब? या तो सोर्स जो ट्यूनिंग फोर्क है वो खुद भी दूर भागने लगे या पास आने लगे, और या तो ऑब्जर्वर जो मेरी मम्मी इस केस में अगर है तो मेरी मम्मी अगर दूर भागने लगी या फिर ट्यूनिंग फोर्क के पास जाने लगी, तो जो, जो ऑब्जर्व कर रही है ना वो डिफरेंट ऑब्जर्व करने लगती है। तो this effect is called Doppler effect. Source, from the source of the, from the source, different from the source frequency, different from the frequency of the source. ये समझ में आ रहा है भाई, बताओ।
Yes, sir.
Yes sir.
हम्म, चलो ठीक है।
Yes sir.
तो the apparent frequency, apparent frequency का मतलब नया फ्रीक्वेंसी है ना, अपरेंट फ्रीक्वेंसी का मतलब ये नई frequency. The apparent frequency, apparent frequency due to, due to the motion. ये अपरेंट फ्रीक्वेंसी क्यों आता है भाई? मोशन के कारण। Due to the motion of the source और observer, observer is called Doppler effect. इसी को हम लोग डॉपलर इफेक्ट बोलते हैं, डॉपलर इफेक्ट। ठीक है, डॉपलर इफेक्ट कब आता है, कहाँ से आता है, इस इफेक्ट को डॉपलर इफेक्ट क्यों बोलते हैं? आ, क्योंकि फ्रीक्वेंसी जो होता है ना वो वेरी करने लगता है। फ्रीक्वेंसी कब वेरी करने लगेगा? या तो सोर्स मूव करने लगे या तो ऑब्जर्वर मूव करने लगे, दोनों ही केसेस में डॉपलर इफेक्ट यूज होने लगता है। अभी आपकी क्लास है ना सात बजे से,
Yes sir.
है ना? चलो फिर हाँ ठीक है, फिर नेक्स्ट क्लास में इसको कल हम वाइंड अप करेंगे।
Yes sir.
कल मैं दस न्यूमेरिकल्स इस पे मैं है और मेरे पास अभी था, लेकिन मैं तो वो तो सॉल्व नहीं करा पाया। देखो पूरा दस न्यूमेरिकल्स मैं सेलेक्ट करके लाया हुआ था।
ये बहुत हल्के हल्के न्यूमेरिकल्स हैं सारे, बहुत हल्के हल्के, सारे डॉपलर्स पे ही थे। सॉल्व कराना था, अब तो टाइम ही नहीं है। वेव बड़ा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है, ठीक है, थोड़ा सा भरोसा रख के पढ़ाई करो। वेव कॉम्प्लिकेटेड है, रियल में कॉम्प्लिकेटेड है, कुछ दिखता नहीं है ना, मतलब मैं बोल तो रहा हूँ और सामने वो सामने वाले की कान में गिर जा रहा है, तो कैसे गिर रहा है, तो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। चलो ठीक है, आप लोग नेक्स्ट क्लास अपना अटेंड करो।
Okay sir.
Thank you, thank bye bye bye, thank you guys,
Bye.
Good evening sir.
bye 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 bye, thank you, thank you Mukul, thank you all, thank you, thank you, thank you, thank you guys.
Thank you sir.
कल भी आप ही रहेंगे?
Sorry sorry Sandhya,
Sir कल भी आप ही रहेंगे क्लास में?
हाँ कल भी मैं ही ले रहा हूँ संध्या, राइट,
Okay sir.
Okay.